सुप्रभाद सुमित्रा, आज सुभाब का आना कैसे हुआ? सुप्रभाद अक्का, कल मैं व्यापारिक रिण लेने बैंक गई थी, लेकिन मैनेजर ने मुझे बहुत सारे प्रकार के रिणों के बारे में बताकर परिशान कर दिया, जो मुझे याद भी नहीं है. चिंदा ना करें सुमित्रा, आओ, मैं व्यापारिक रिणों के बारे में समझाती हूँ. बिल्कुल अक्का, तो बैंक व्याबार के लिए व्यापारिक रिण प्रदाक करता है, जैसे कारेशील, पूजी रिण, आमधेक रिण, ये रिण कम और लंबे समय के हो सकते हैं. कम समय के रिण आम तोर पर कुछ महीनों के लिए होते हैं. मान ले, 12-18 महीने, वही लंबे समय तक चलने वाले रिण आम तोर पर 5 वर्षों से अथिक समयावधी के लिए हो सकते हैं. लेकिन अक्का, किस प्रकार का रिण नई दुकान खरीदने में मेरी मदद करेगा? मैं कैसे निर्णे लूँगी कि मेरे लिए कौन सा रिण सबसे अच्छा रहेगा? आप निम्नलिखित मापदंडों के आधार पर निर्णे ले सकते हैं कि कौन सा रिण लेना है? रिण प्राप्ट करने का मापदंड, प्रदान की जाने वाले रिण की राशी, आपके वियापार और आवश्चक्ताओं के लिए, सर्वोत्तम प्रस्ताव, व्याजदर, रिण वापस करने का समय, रिण पर अतिरिक्त बीवा, आविदन के लिए शुल्क और प्रसंसकरन शु सस्ती अनुमानत EMI जिसे आप वापस कर सकते हैं, कोई भी दस्तावेश साज़ा करने से पहले, अगर आप प्राइंक और एज़न से पुष्टी कर ले, तो इससे मदद मिलेगी, और रिण के लिए आविदन करने से पहले, हमेशा आवश्चक जानकारी के बारे में पूछे धन्यवाद अक्का, मैं मैंनेजर से बात करूँगी, और रिण के लिए आविदन करने से पहले, मैं शेश मिवरल प्राप्ट करूँगी, अक्का, फिर आप ये चुनाफ करने में मदद कर सकती हैं, कि मेरे लिए क्या अच्छा रहेगा? बेल्कुल सुमित्रा तुमसे कल मिलती हो